टाटा ग्रुप की एक ऐसी कंपनी के आपके साथ चर्चा करने वाला हूँ जिसके क्वार्टर वन के नतीजे आप कह सकते हैं निराशाजनक रहे थे। निवेशकों को अब इस स्टॉक से आप कह सकते हैं या पूरे बिजनेस से इनके काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थीं, लेकिन वो उम्मीदों पे ये क्वार्टर खरा नहीं उतर पाया। रीजंस, जेएलआर में कमी, जेएलआर की सेल्स में कमी, थ्रेट आने वाले समय जो ग्लोबल रिसेशन की बातें हो रही हैं। तीसरा आपके साथ बताऊं मैं तो मुझे, मैंने जो, अ, कह सकते हैं हम research कर रहे थे, जब मुझे कुछ पॉइंट्स पता चले, कॉम्पिटिटिव डिसएडवांटेज। जी हाँ दोस्तों, अपने पीयर्स के सामने कुछ कॉम्पिटिटिव डिसएडवांटेज भी एक कंपनी रखती है, जिसको आप कह सकते हैं एक ब्रोकरेज हाउस ने बताया था। तो ये स्टॉक रिजल्ट के बाद क्या लेने लायक रह सकता है, क्या जब गिरावट हो तो किस तरह की कह लीजिए आपको चाल करनी चाहिए, और तमाम ब्रोकरेज हाउस की क्या राय है इसमें एक एक करके आपके साथ चर्चा करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amitabh Mishra. आज बात करने वाला हूं Tata Motors की। आप समझिए Tata Motors के क्वार्टर वन के नतीजे, क्वार्टर वन के नतीजे आए, अभी भी कंपनी लॉस में रही। कैसे रहे रिजल्ट, कहाँ कमी थी, कहाँ एक लीजिए पॉजिटिविटी थी, और तमाम ब्रोकरेज हाउस क्या कहते हैं उसमें चर्चा करूंगा। तो अब सीधा मैं आपको वहीं लेकर के चलता हूं। देखिए, देखिए Tata Motors के ऊपर कह लीजिए रिपोर्ट है, हाईलाइट्स फ्रॉम Tata Motors। तो देखिए क्वार्टर वन के फाइनल 23 रिजल्ट देखिए, loss of rupees five thousand six crore rupees, पाँच हज़ार से ज़्यादा कह लीजिए करोड़ रुपीस के लॉस कंपनी ने बुक किए हैं इस बार। आगे देखिए रेवेन्यू 71,227.76 करोड़ रहा है, जो कि आठ दशमलव छः आठ परसेंट अप था। ठीक है, तो ये तो आप कह सकते हैं थोड़ी बहुत हाईलाइट्स थी Tata Motors की। अभी भी लॉस में, बल्कि लॉस बढ़ा है, तो ये थोड़ी चिंताजनक हो सकती है। तो देखिए Tata Motors Q one losses widens, ठीक है, Tata Motors के जो क्यू वन के क्वार्टर के लॉस रहे हैं वो बढ़े हैं। Tata Motors reported a net loss of rupees 5006 crore for the April June period in quarter four of financial 22. The company reported a net loss of rupees 1032 crore, ठीक है, यानी आप समझिए पिछले क्वार्टर नहीं, सिक्वेंशियल बेसिस में बोल रहा हूँ, पिछले क्वार्टर ये घाटा सिर्फ 1000 करोड़ के आसपास था, 1032 करोड़ का, वो सिर्फ एक क्वार्टर में साढ़े चार गुना से भी बढ़कर 5006 करोड़ हो गया है। Last year during the same period the company reported net loss of 4450 crore. यही नहीं, एक साल पहले अगर इसी क्वार्टर में देखेंगे तो कंपनी ने 4450 करोड़ का लॉस बुक किया था, यानी ईयर ऑन ईयर तो ड्रास्टिकली चेंज है भी दोस्तों, quarter on quarter, year on year भी जो खर्च, जो लॉस है ये बढ़ता हुआ दिखाई दिया।
This is the sixth straight quarter for the company has reported loss. ये लगातार छठा क्वार्टर है जब कंपनी ने लॉस बुक किया है। Analyst had earlier estimated the company to report a loss of 1707 crore rupees. ठीक है, जो एनालिस्टों का अनुमान था उनका कहना था 1707 करोड़ रुपीस का लॉस में हो सकता है। और आप समझिए 1700 करोड़ से लॉस के एनालिस्टों ने अनुमान लगाया था और लॉस 5000 करोड़ से भी ज़्यादा निकल गया है। यानी वाकई में जो क्वार्टर वन के नंबर थे ये सच में डिसअपॉइंटिंग रहे हैं दोस्तों। ठीक, आगे चलते हैं। Tata Motors Q one result, revenue remain flat. जो रेवेन्यू था वो भी लगभग फ्लैट सा रहा है। The revenue for quarter one of financial 23 increased by 8.68% year on year. साल दर साल में कहिए इंक्रीज अगर आप देखेंगे आठ दशमलव छः आठ परसेंट की इंक्रीजमेंट हुई है और जो कि stood at rupees seventy one thousand two hundred seventy seven point six seven crore from sixty five thousand five hundred thirty five point eight three eight crore, यानी लगभग साढ़े पैंसठ हज़ार करोड़ से बढ़ करके यह रेवेन्यू जो है इकहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास रहा है। Sequentially the revenue declined, quarter on quarter जो रेवेन्यू है उसमें कमी देखने को मिल रही है दोस्तों। कितनी रही है? 78,439.06 करोड़ और ये स्ट्रीट एस्टिमेट के काफ़ी बिलो थी। ठीक है, यानी स्ट्रीट की जो एस्टिमेशन थी उसके हर एक फ्रंट में आपको स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही होगी, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो रेवेन्यू हो, चाहे वो आप कह लीजिए प्रॉफिट हो। ठीक है, हाँ, एस्टिमेट का एक अनुमान गलत होता है, यहाँ पे बढ़ोतरी हुई है, वो है लॉस। ठीक है, अब आगे चलते हैं, देखते हैं Tata Motors Q one result 2022 EBITDA and margins. ठीक है, एबिटा और मार्जिन कैसे रहे इसके? Earning before interest, tax depreciation and amortisation stood at rupees 5300 crore and EBITDA margin came at 7.4%, down 90 basis point. EBITDA margin 90 basis point में कमी दिखाएं दोस्तों और EBITDA margin came at minus 0.7% in quarter one of financial 23, up by 60 basis point. The margin in the June quarter were impact by the increase in commodity prices. और देखिए जो जून क्वार्टर के आप जो देख रहे हैं ना रिजल्ट में, मार्जिन में, एबिटा मार्जिन में इतनी गिरावट, उसका सबसे, सबसे बड़ा कारण है कमोडिटी प्राइसेस का आसमान छू जाना। जून क्वार्टर में कमोडिटी प्राइसेस के दाम बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़े थे दोस्तों। ठीक है, और यही कारण है कि कंपनी के मार्जिन बहुत ज़्यादा डेंट हुए। ठीक, अब नेक्स्ट चीज़ देखते हैं भाई। ठीक है, आगे क्या है आप देखिए, Tata Motors Q one financial twenty India update. अब भाई इंडिया बिजनेस की बात करते हैं। The India business of Tata Motors perform well. भारतीय बिजनेस Tata Motors की शानदार परफॉर्मेंस दिखाए। The domestic wholesales were at 95,895 vehicles. जो डोमेस्टिक होलसेल से कह लीजिए वो 95,859 थे, जो कि 124% की वृद्धि थी year on year. Exports were 5,218 vehicles, 5,218 के एक्सपोर्ट व्हीकल हुए थे, एक्सपोर्ट किए गए थे व्हीकल्स को, जो कि 22.6% डाउन थे। Affected by financial crisis few export markets. इनके जो फ्यू एक्सपोर्ट्स मार्केट है वहाँ पे फाइनेंशियल क्राइसिस हैं, और ये हम सबको पता है, चाहे वो चाइना हो, इंडिया, चाइना हो, यूएस हो, यूके हो। देखिए फाइनेंशियल जब क्रंच आता है ना, इन बड़ी इकोनॉमीज में आ रहा है, टाटा मोटर के जेएलआर बिजनेस के लिए, Tata Motors के एक्सपोर्ट्स के लिए ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। The margin improvement was aided by realisation, higher volumes and stable commodity prices, ठीक है। The passenger vehicles business continued strong momentum. देखिए जो पैसेंजर व्हीकल है ना, वो अपना मोमेंटम लगातार बढ़ाता जा रहा है with wholesales at 1,30,351 vehicles, 101.7% की वृद्धि है ये साल दर साल में, ठीक है। 101% की ज़बरदस्त वृद्धि दोस्तों पैसेंजर व्हीकल से। और मैंने कहा है पैसेंजर व्हीकल जो आने वाले समय काफ़ी शानदार कर रहे हैं दोस्तों। अब बात करते हैं जहाँ से आप कह सकते हैं कमी देखने को मिल रही है, वो है टाटा मोटर का जेएलआर बिजनेस। आप देखिए Tata Motor quarter one of 2022 JLR update. JLR's EBITDA margin for quarter one financial 23 was minus four point four percent, ठीक है। जेएलआर की जो एबिट मार्जिन थी, एबिटा नहीं बोलना चाहिए, एबिट मार्जिन थी, ये आप कह सकते हैं 4.4% कह लीजिए नेगेटिव में थे, down by 350 basis point and free cash flow was negative. और सबसे ज़्यादा नेगेटिव चीज़ कि जो उनका फ्री, फ्री कैश फ्लो था वो नेगेटिव रहा दोस्तों। इन अ क्वार्टर एट कह लीजिए 769 million euros, primarily reflecting 616 million euro of unfavourable working capital movements, ठीक है। जो वर्किंग कैपिटल मूवमेंट रहा है वो बहुत ज़्यादा इनके ऊपर प्रेशर डाला है दोस्तों। The revenue for the April June period for was 4.4 billion euro, down 7.6% from quarter four twenty two. और ये अगर आप क्वार्टर बाय क्वार्टर देखेंगे तो 7.6% कम है दोस्तों, ठीक है। क्योंकि आप देखिए आगे बढ़ो तो the revenue was impacted by supply chain challenges including semiconductor shortages. देखिए सप्लाई चेन, अ, चैलेंजेस रहे हैं, सेमीकंडक्टर शॉर्टेजेस रहे हैं, और China lockdowns and slower than expected ramp up of the new Range Rover and new Range Rover Sport production. और इतना ही नहीं, देखिए चाइना का हाल तो आपको पता ही है, और वहाँ पे जो लगातार, अ, कह लीजिए आप लॉकडाउन लगाया जा रहा है, कि वहाँ की जो पॉलिसी दोस्तों वह है ज़ीरो कोविड की, जिसके कारण लगातार लॉकडाउन लगाया जा रहा है और ये बहुत सीवियरली इम्पैक्ट कर रहा है जेएलआर बिजनेस को। कि दोस्तों जो जेएलआर बिजनेस है 1/3 उसका चाइना से आता है, तो यही कारण है कि इस बार आपको इतना दबाव नहीं देखने को मिल रहा है इनमें। आगे है retail sales at quarter one of final 23 were 8,825 vehicles, broadly flat sequentially and down 37% compared quarter one twenty two. साल दर साल में देखेंगे तो ये आप कह सकते हैं सैंतीस परसेंट डाउन है, लेकिन क्वार्टर क्वार्टर लगभग फ्लैट ऐसा रहा है, ठीक है। और दोस्तों जो नई Range Rover, Range Rover export है, आप रेंज रोवर स्पोर्ट एजुके स्पोर्ट प्रोडक्शन है, वहाँ पे उस तरह का प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा जिस तरह की आप कह सकते हैं उम्मीद थी, ठीक। आगे अगर हम चलें, आप देखें Tata Motors आउटलुक। अब टाटा मोटर का आउटलुक क्या है तो देखिए, the company expects demand to remain strong despite geopolitical risk and worries about inflation while the supply situation is expected to improve further. देखिए Tata Motors का सबसे अच्छा कह लीजिए सबसे पॉजिटिव चीज़ ये होगी कि चाइना का बाजार शानदार खुले, वहाँ से एक सडन रिकवरी आए। अगर वहाँ से लॉकडाउन हटते हैं, वहाँ से रिकवरी दिखती है, आपको आने वाले क्वार्टर में जो जेएलआर का बिजनेस है वो शानदार शूटअप करते हुए दिखाई देगा। और आपके लिए जो जियोपॉलिटिकल टेंशन है रशिया यूक्रेन वॉर के कारण जो एक टेंशन हुई चली है, वहाँ से कुछ अच्छी पॉजिटिव चीज़ आती है स्टॉक ये कह लीजिए Tata Motors के लिए ये शानदार रहेगा। सेमीकंडक्टर शॉर्टेज जो कहा जा रहा है कि भाई आने वाले क्वार्टर्स में कुछ अच्छा होगा, वहाँ से अच्छी न्यूज़ निकल के आती है। Phenomenal, it will be phenomenal for this company. और कमोडिटी प्राइस जो cooling commodity prices will aid improvement in underlying margins. और ये कमोडिटी प्राइसेस काफ़ी नीचे आ रहे हैं और मुझे लग रहा है ये one of the main reasons होगा जो आने वाले क्वार्टर के मार्जिन है वो आपको थोड़े इंप्रूव दिखाई देंगे, ठीक है। The company aim to deliver strong improvement in free cash flow and EBIT from quarter two onward to get to near net auto debt free by financial 24. सबसे ज़्यादा बड़ा ट्रिगर टाटा मोटर के पास ये है कि उन्होंने जो ये कह लीजिए, अ, कह लीजिए कहा है कि क्वार्टर फोर, अ, जो फाइनेंशियल 24 है तब तक हम नेट डेट फ्री हो जाएँगे। और मैं यकीन मानिए अगर ऐसा होता है बहुत पॉजिटिव चीज़ रहेगी। उसको ना होने के लिए सामने बहुत सारे कारण हैं, वो आपको आपके साथ चर्चा करूंगा। लेकिन जो कंपनी का कहना है क्वार्टर टू से जो फ्री कैश फ्लोज है उसमें बड़ा अच्छी खासी बढ़ोतरी होगी, एबिट अच्छा होगा और जो क्वार्टर फाइनेंशियल 24 है वहाँ तक हम नेट डेट फ्री हो जाएंगे। And for me biggest trigger यही होगा स्टॉक के लिए, ठीक। अब ज़रा एनालिस्ट का व्यू ले लेते हैं कि भाई एनालिस्ट क्या कह रहे हैं। तो देखिए जेफरीज का क्या मानना है, the firm has cut financial 23 EPS by 24%। Financial 23 के लिए 24% ईपीएस कट किया गया है जेफरीज द्वारा, but retained a buy call on Tata Motor the target price of 540 per share. आप समझिए इतना एबिट घटाने, इतना ईपीएस घटाने के बावजूद Tata Motors पर बहुत पॉजिटिव है कंपनी जेफरीज, और बाई की रेटिंग दे करके 540 का टारगेट दिया जा रहा है, ठीक है। India's business perform well with CV EBIT and PV EBITDA broad in line. जो कह लीजिए कंज्यूमर व्हीकल है, जो पैसेंजर व्हीकल है, ठीक है, कमर्शियल व्हीकल है और जो पैसेंजर व्हीकल है उसके जो एबिटा रहे हैं वो इन लाइन रहे हैं। और इंडिया का बिजनेस बहुत अच्छा है और आने वाले समय देखिए Tata Motors का इंडिया बिजनेस तो कहीं नहीं जाने वाला।
सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिविटी आपको दिखाने वाला है। Tata Motors expect JLR perform to improve significantly starting quarter two as Range Rover and Range Rover Sport production ramp up amid a strong order book. और जेएलआर का बिजनेस काफ़ी अच्छा होने की बात हो रही है, क्योंकि जो रेंज रोवर है दोस्तों उसकी जो आपके लीजिए sport Range Rover, Range Rover Sport production है वो काफ़ी अच्छा बढ़ने की बात हो रही है। ठीक है, बात करूँ नोमुरा की, तो foreign broking house Nomura has maintained buy rating on the stock with a target price of 520 per share. As per firm, quarter one was missed while delivering is a key driver for the stock. Deleveraging is key quarter for a key driver for the stock, and आपके लिए ये जो recovery on on track and passenger vehicles to ramp up further, JLR to benefit from improved supply chain supply. और देखिए, देखिए सबसे बड़ा ट्रिगर आप किसी भी आपके लिए ब्रोकरेज हाउस को देखेंगे ना तो उसके लिए यही है, चिप शॉर्टेज में कमी आना, चिप शॉर्टेज जो लगातार बढ़ रहा है उसमें कमी होना, चिप शॉर्टेज का सप्लाई मार्केट में अच्छा होना, और आप कह सकते हैं चाइना का वापस से खुलना बहुत बड़ा आप कह सकते हैं पॉजिटिव रहेगा स्टॉक के लिए। बात करूं अगर मैं मोतीलाल ओसवाल की, तो आप देखें Motilal Oswal as per the firm Tata Motors should witness a gradual recovery as supply side issue is and commodity headwinds stabilize. It will benefit a macro recovery, company specific volume margin driver, sharp return of FCF and leverage in both JLR as well as India business. Motilal Oswal maintains a buy rating with a target price of 520. 520 की पर अगर टारगेट प्राइस दे रहे हैं। और मैं आपको ये समझा दूं, स्टॉक टाटा मोटर अगर गिर करके कभी 400 या के लिए 350 के आसपास आता है, जो कि बहुत टफ है, मुझे नहीं लगता आएगा, बट स्टिल कह लीजिए गिरावट बाजार में सीवियर हो जाती है किसी भी रीजन से, 400, 350 के आसपास आता है, Tata Motor is a must buy. और for a longer term I am very much bullish on the stock. 400 के आसपास एटलीस्ट आता है, I will start buying this stock. ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक मैं बहुत बुलिश हूँ, कोई भी इशू नहीं दिखता। सबसे बड़ा चैलेंज जो मुझे दिखता है दोस्तों वो यही है कि यूएस, यूके और चाइना में लगातार स्थिति ऐसे ही रहती है और गिरावट और होती है और बिजनेस स्लो डाउन आता है। ये Tata Motors के जेएलआर बिजनेस के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। तो यदि आपको एनालिसिस पसंद आई हो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे, अपना कीमती समय दिया मेरे साथ, पूरी Tata Motors की इस पूरी जो मैंने एनालिसिस की उसमें साथ जुड़े रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।